अस्सलाम वालेकुम my YouTube की family, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ यहाँ पर आलू और ब्रेड से एक बहुत ज़बरदस्त सा स्नैक्स बनाने की रेसिपी, जो बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही झटपट से बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए देख लेंगे आज हम इसे कैसे बनाएंगे। सबसे पहले मैंने यहाँ पर ले लिया था एक नॉन स्टिक पैन, उसमें शामिल कर दिया 1 टीस्पून ऑयल। ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। हाफ टी स्पून ज़ीरा ऐड करा है। 3-4 हरी मिर्चों को बारीक कट कर लिया था। दोनों चीज़ों को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और यहाँ पर फिर हम ऐड करेंगे 1 टेबल स्पून भरकर कुटा हुआ धनिया, क्वार्टर टी स्पून हल्दी, हाफ टी स्पून कुटी लाल मिर्च। दोनों तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। 1 से 2 मिनट के लिए इसको भून लेंगे। उसके बाद हम इसमें शामिल करेंगे प्याज। तो एक मीडियम साइज़ की प्याज को मैंने इस तरह रफली चॉप कर लिया है, ये ऐड कर देंगे। और प्याज बाद में हमने इसलिए ऐड करी है क्योंकि हमें प्याज को थोड़ा क्रंची ही रखना है। और यहाँ पर मुट्ठी भर हरा धनिया लिया है, ये ऐड कर देंगे। इसे डालकर 2 से 3 मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। जब सारे मसाले बहुत अच्छे से भुन जाएंगे, इसमें शामिल कर देंगे आलू। तो मैंने यहाँ पर 3 बड़े साइज़ के आलूओं को बॉईल कर लिया था और इस तरह से मैश कर लिया था। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो भी मसाला है वो आलूओं में अच्छे से मिक्स हो जाए। और 2 से 3 मिनट के लिए इस स्टफिंग को अच्छे से भून लेंगे ताकि जो हमारे मसाले हैं वो आलूओं में बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएं और एक ये मज़ेदार सी स्टफिंग बनकर तैयार हो जाए। हाफ टी स्पून एंड में इसमें नमक ऐड करेंगे। बस इसे मिक्स कर लेंगे और गैस को कर देंगे ऑफ और इसे ठंडा कर लेंगे। तो इसमें हमें ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स नहीं चाहिए, बस ये हमारी मज़ेदार सी सौंधी सौंधी स्टफिंग बनकर तैयार है। अब यहाँ पर मैंने ले ली थी ये ब्रेड्स और ये एक ले लिया था ग्लास। ग्लास से हम इस तरह से ब्रेड के कुछ पीसेस कट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं ये गोल गोल इस तरह से पीसेस निकल जाएंगे और ये देखने में भी इतने प्यारे लग रहे हैं और स्नैक्स भी इसके बहुत मज़ेदार बनेंगे। बाकी जो बची हुई ब्रेड्स की साइड्स हैं हम उसे ब्रेड क्रम बनाकर तैयार कर लेंगे। तो सारे ब्रेड्स मैंने इस तरह से कट कर लिए थे। अब यहाँ पर हम एक इसका गोल बना लेंगे। यहाँ पर एक बैटर तैयार करेंगे। 2 टेबल स्पून भरकर मैदा ले लिया था और 2 टीस्पून भरकर यहाँ पर लिया था मैंने कॉर्नफ्लावर। हाफ टी स्पून नमक ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून चिली फ्लेक्स। सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। ये मैदे का जो बैटर है बिल्कुल रेडी हो गया है, आप देख सकते हैं। बस इस तरह से हमें यहाँ पर चाहिए। तो अब हम चलेंगे इसके नेक्स्ट स्टेप की तरफ। उसके लिए स्टफिंग यहाँ पर बिल्कुल ठंडी हो गई है अच्छे से। इस तरह से थोड़ा थोड़ा मिक्सचर ले लेंगे और इसे एक गोल शेप दे देंगे। जिस तरह से हम अमूमन टिक्की बनाकर तैयार करते हैं, बस इस तरह से हम इसे बना लेंगे ताकि जब हम इसे ब्रेड में फिल करेंगे तो ये इधर उधर बिखरेगी नहीं। अब हम यहाँ पर एक ब्रेड का पीस लेंगे, बीच में इस स्टफिंग को रख देंगे और ऊपर से इसे ब्रेड से ही कवर कर देंगे। तो आप देख सकते हैं कितने प्यारे और कितने शानदार ये हमारे स्नैक्स बनकर तैयार होते हैं। एक बार जब आप इस रेसिपी से स्नैक्स बनाएंगे तो इंशाल्लाह पूरे रमज़ान इंजॉय करेंगे। तो सारी ही टिक्कियाँ इस तरह से मैंने बना ली थी और ये सारे ही स्नैक्स एक बार में बनाकर तैयार कर लिए थे। ये देखें आप।
अब हम चलेंगे इनको फ्राई करने के प्रोसेस में। तो यहाँ पर ये सारे रेडी हैं। यहाँ पर मैंने जो बैटर बनाया है मैदे का वो एक साइड रख लिया है और एक साइड ब्रेड क्रम रख लेंगे। तो यहाँ पर फर्स्ट कोटिंग करेंगे हम ये बैटर की, उसके बाद हम इसे ब्रेड क्रम में कोट कर देंगे। ब्रेड क्रम से बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही मज़ेदार बनकर तैयार होंगे और ऑयल में डालने के बाद ये बिल्कुल भी स्टफिंग बाहर नहीं आएगी। तो सारे ही ब्रेड क्रम से इस तरह से इन्हें कोट कर लेंगे। जितने ब्रेड्स आप बनाना चाहें, जितने स्नैक्स आप बनाना चाहें, उस हिसाब से आप यहाँ पर स्टफिंग का मेजरमेंट ले सकते हैं और उतने ही ब्रेड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो एक बार में सारे ही स्नैक्स बनाकर तैयार कर लें और उसके बाद इजली इन्हें फ्राई कर लें। तो बस ये यहाँ पर रेडी हैं। एक पैन में मैंने ऑयल अच्छे से गर्म कर लिया है, इसमें शामिल कर देंगे हम एक एक करके सारे स्नैक्स और इन्हें फ्राई करने में बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, मैक्सिमम 2 से 3 मिनट लगेंगे। ऑयल में डालने के बाद आप इसे 5 से 7 सेकंड के बाद इन्हें अल्टा पल्टा कर लें और बहुत अच्छे से अलट पलट कर कर फ्राई कर लें। बस 2 से 3 मिनट में ये फ्राई करने के बाद हमारे मज़ेदार से स्नैक्स बनकर तैयार हैं। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हैं और मेरी रेसिपीज़ को आप इंजॉय कर रहे हैं और इन्हें ट्राई भी कर रहे हैं तो प्लीज़ मुझे अपना फीडबैक ज़रूर दें और मुझे ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स में कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगी। तो यहाँ पर ये स्नैक्स तैयार हैं। इसे आप हरी चटनी के साथ, टमाटो सॉस के साथ यहाँ पर सर्व कर सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार हुए थे। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगी कितने क्रिस्पी बनकर तैयार हुए थे, ये देखें आप। तो अगली रेसिपी के साथ आपसे फिर से मुलाकात करूँगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। Bye, take care.